Hello everyone, ReenaJojoJuniormyworld में आप सभी का स्वागत है। I hope आप सभी अपने घरों में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। गाइस, आज का व्लॉग मैंने अपने बेटे की एक प्यारी सी पिक के साथ किया है, जो कि उसने अपने दादाजी की टोपी पहनी हुई थी। वो एक पहाड़ी टोपी है तो उसमें काफ़ी क्यूट लग रहा था। और ये देखिए, ये दोनों बहुत ज़्यादा शैतानी कर रहे हैं। गाइस, काफ़ी टाइम हो गया था मैं कोई व्लॉग लेके नहीं आई थी, तो मैंने सोचा क्यों ना आज एक छोटा सा व्लॉग बनाती हूँ मैं, क्योंकि मैं काफ़ी बिजी होती हूँ तो उतना नहीं कर पाती हूँ। मैं कोशिश करती हूँ मैं आप लोगों तक वीडियो लेके आते रहूँ। तो गाइस, मैं आप लोगों को एक खुशखबरी देने वाली हूँ कि मैंने अपना एक छोटा सा बिज़नेस स्टार्ट करा है। आप, आ, मैं चाहती हूँ कि आप मुझे उसमें भी उतना ही सपोर्ट करें जितना कि आप मुझे मेरे YouTube channel में सपोर्ट करते हैं। ज़्यादा कुछ नहीं है, बस नॉर्मल सा, फिर मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए, ये है एक प्यारी सी वीडियो जो कि मेरा बेटा अपनी दादी के साथ सोया हुआ है, क्योंकि आपको पता है बच्चे अपने दादा दादी के साथ काफ़ी खुश होते हैं। काफ़ी मॉर्निंग में उठ गया था तो ये अपनी दादी के साथ खेल रहा था, फिर उसके बाद अपने दादाजी के साथ खेला। तो मैंने एक छोटी सी वीडियो बना दी। आज पहली बार आपने शायद जूनियर की दादी को देखा है। गाइस, अब बात करते हैं प्लॉट की। गाइस, ये है, इसकी लंबाई जो है साठ है और जो इसकी चौड़ाई है बयालीस है। तो ये उत्तराखंड काशीपुर में अगर आपको लेना हो या आपका कोई जान पहचान वाला लेने वाला हो तो भी बताइए, अगर आपको लेना है तो भी बताइए। स्क्रीन पे नंबर दिया है मैंने, आप इस पे कॉल कर सकते हैं। I hope आप मुझे इस काम में भी उतना ही सपोर्ट करेंगे। इस लाइन में आने का रीज़न मेरा यही है, जब हम लोगों ने ज़मीन ली थी तो जो ये बीच में आने वाले इन लोगों ने पैसा खाने के चक्कर में हमको सस्ती चीज़ भी महंगी बेच दी। तो मैं चाहती हूँ कि जो भी इसे ले वो भी परेशान ना रहे और जो बेच रहे हैं वो भी परेशान ना रहे, क्योंकि मैं जानती हूँ ज़मीन के रेट दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन जिस टाइम उसकी जो प्राइस है तो उससे ज़्यादा एक्स्ट्रा तो नहीं देना चाहिए किसी को भी लूटने के चक्कर से, ये गलत ही होता है। लेकिन सबसे बड़ी बात, कभी-कभी ऐसा होता है कि जो बेच रहा है वो तो जितना होता है उतना ही लगाता है, बस जो बीच में आने वाले लोग होते हैं वो लोग ज़्यादा एक्स्ट्रा कमाने के चक्कर में वो दूसरी जो पार्टी होती है उसको परेशान कर देते हैं। I hope मैं आप लोगों से दुआ करूँगी कि आप मुझे इसमें भी उतना ही सपोर्ट करेंगे जितना कि आप मुझे मेरे YouTube channel में सपोर्ट करते हैं। और जो भी न्यू मेंबर है वो भी मेरी फैमिली में जुड़ते रहिए। और बाकी अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा है हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। और जिनको ये प्लॉट लेना हो वो भी मुझे कॉल कर सकते हैं। मैं आप लोगों का कॉल ज़रूर उठाऊँगी। और आप लोग मुझे सपोर्ट करते हैं उसके लिए आप लोग।
आप सभी अपनी अपनी।